दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे channel Ravi Kant RK production में। आज का हमारा टॉपिक है डिग्री मिनट सेकंड। अगर हमारे पास लेट लॉन्ग का डाटा है उसको कैसे डिग्री डेसिमल में कन्वर्ट करना है। तो ये हमारे पास एक्सेल में लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड का डिग्री मिनट सेकंड में डाटा है, इसको हमें डेसिमल डिग्री या डिग्री डेसिमल में कन्वर्ट करना है। तो कैसे हम इसको कन्वर्ट करेंगे, क्या फार्मूला लगाएंगे, वो आज हम आपको दिखाने वाले हैं। तो मैं सबसे पहले अपना एक डाटा कॉपी करूँगा अलग एक्सेल में और इसको अब हम यहाँ से जो है वो इसको डिग्री डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे। तो मैंने ऊपर वाला भी इसमें से हटा दिया और इसको मैं कॉलम को सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद डाटा में जाएंगे, टेक्स्ट टू कॉलम्स में जाएंगे, फिक्स विड्थ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये जो डिग्री, मिनट और सेकंड ये सब है, यहाँ यहाँ पर ये लाइंस हम लोग लगाएंगे। ठीक है, फिर क्या है, ये अलग अलग कॉलम में हमारा डाटा आ जाएगा। हम इन लाइंस को ऐसे आगे पीछे मूव भी कर सकते हैं और अगर आपको नई लाइंस लगानी है तो आप वहाँ पर क्लिक कीजिएगा। ठीक है, तो यहाँ नेक्स्ट करने के बाद ये आप देख रहे हैं हमारा जो डिग्री, मिनट और सेकंड है वो अलग अलग कॉलम में आ गया है। ठीक है, अब इसमें से हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये जो हमारा डिग्री का सिंबल है ये सिंबल हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे। यहाँ सेल में जाने के बाद ये सिंबल डिग्री का हम लोगों ने कॉपी किया। कॉपी करने के बाद इसको हम कॉलम को सिलेक्ट करेंगे और कंट्रोल एफ करके फाइंड करेंगे। यहाँ पर मैंने सिंबल वो पेस्ट किया और यहाँ पर रिप्लेस ऑल कर दिया। तो रिप्लेस ऑल करने से क्या हुआ कि जो सिंबल था वो हट गया, ब्लैंक से रिप्लेस कर दिया तो सिंबल हट गया। सेम यही हम मिनट में करेंगे। मिनट का सिंबल लगाया, रिप्लेस ऑल किया ब्लैंक से तो वो सिंबल भी हट गया। यही एक्टिविटी हम सेकंड में करेंगे। हमने वहाँ पर सेकंड का सिंबल लगाया, रिप्लेस ऑल किया ब्लैंक से तो ये हट गया। अभी हमारे पास तीन कॉलम जनरेट हो गए हैं। इसमें आप देखेंगे डिग्री, मिनट और सेकंड का जो है वो डाटा हमारे पास अलग-अलग कॉलम में बन गया है। अभी मैं इसको यहाँ पर लिख भी देता हूँ ताकि हम लोग बाद में कंफ्यूज ना हो, भूल ना जाएं। ये हमारा लॉन्गिट्यूड का डाटा था और लॉन्गिट्यूड डाटा में ये हमारा डिग्री था, ये मिनट है और ये हमारा सेकंड का डाटा है। ठीक है, अब हमें इसको डेसिमल डिग्री में कन्वर्ट करना है। उसके लिए हमें क्या करना होगा, इसके लिए हमें इसमें फार्मूला लगाना है जो कि हमारा फार्मूला हर एक उसमें कॉपी हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप सबसे पहले इज इक्वल टू से शुरुआत करेंगे और इज इक्वल टू करने के बाद सबसे पहले डिग्री लीजिए। डिग्री लेने के बाद प्लस का सिंबल लगाएंगे, प्लस करेंगे मिनट, मिनट को हम डिवाइड करेंगे सिक्सटी से, because one hour is equal to sixty minute. Then इसको हम प्लस करेंगे और सेकंड को डिवाइड करेंगे हम लोग थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से, छत्तीस सौ से। क्यों? क्योंकि एक एक, एक आवर में छत्तीस सौ सेकंड होते हैं, ठीक है। ये करने के बाद ये हमारा डेसिमल डिग्री में बन गया है डाटा। इसी को हम कॉपी करेंगे तो ये हमारा सारे सेल में ये डाटा आ जाएगा, ठीक है। जैसा मैंने आपको बताया one hour is equal to sixty minute and one hour is equal to thirty six hundred second. That's why हमने जो है ये जब हमने उतने से इसको डिवाइड किया तो ये डिग्री में बन गया और उसको हमने डिग्री डेसिमल में कन्वर्ट कर दिया। यही फार्मूला आपको डिग्री डेसिमल बनाने के लिए यूज़ करना है। तो हमने वहाँ से डाटा उठाया, इसको हम पेस्ट स्पेशल वैल्यूज़ करेंगे, वैल्यूज़ इसकी पेस्ट करेंगे तो ये हमारा यहाँ पर डाटा आ गया है। सेम एक्टिविटी अब हम करते हैं दूसरे डाटा के लिए, क्योंकि हमने अभी लॉन्गिट्यूड कर दिया, लैटिट्यूड हमारा बचा है। तो लैटिट्यूड को भी कैसे करना है, सेम सेम सिस्टम इसमें भी हमको फॉलो करना है। अभी हमने ये हटा दिया, कॉलम को सिलेक्ट किया, डाटा में टेक्स्ट टू कॉलम में जाकर के सिंपली जो मैंने आपको बताया ये हमारा अलग-अलग कॉलम में हो गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से ये डिग्री वाला जो सिंबल है वो पहले हम कॉपी कर लेंगे, क्योंकि कीबोर्ड पर ऐसे आपको मिलेगा नहीं, प्रॉब्लम आएगा। तो इसको कॉपी कीजिए, फिर आप कंट्रोल एफ में जाइए, फाइंड कीजिए, वहाँ पर इसको पेस्ट कीजिए और ब्लैंक से रिप्लेस ऑल करवाइए, ठीक है। तो क्या है कि वो हमारा जो है वो ये सारा हमारा रिप्लेस हो जाएगा। जैसे हमने मिनट सेकंड, अब हमारा डिग्री वाला बचा था वो भी हमने पेस्ट कर दिया, रिप्लेस किया, और ये देखिए हमारा यहाँ पर सिंबल जो भी थे वो रिप्लेस हो गए, ठीक है। अब वो रिप्लेस होने के बाद उसमें क्या करना है, इसको हमें उसमें डिग्री मिनट सेकंड में कन्वर्ट करना है। बट कन्वर्ट करने से पहले हम जो इसका लैटिट्यूड है ये लैटिट्यूड लिख लेते हैं ताकि बाद में कन्फ्यूज़न ना हो, और इसको डिनोट भी कर देते हैं degree minute second and decimal degree से इसको डिनोट कर देते हैं यहाँ पर। अब हम डेसिमल डिग्री वाले में इसका फार्मूला लगाएंगे। तो जैसा मैंने आपको पहले बताया था, one hour is equal to sixty minute is equal to thirty six hundred second, ठीक है। तो इज इक्वल टू सबसे पहले degree and plus minute divide by sixty, because one hour is equal to sixty minute plus second divided by three six zero zero. ये करने के बाद एंटर करेंगे तो ये हमारा डाटा जो है वो डेसिमल डिग्री में बन गया। अब मैं इसको यहाँ से कॉपी करूँगा और इसको मैं मेन डाटा में डाल दूंगा, लेकिन पेस्ट स्पेशल आपको करना है और वैल्यूज़ इसकी पेस्ट करनी है, अदरवाइज़ फार्मूला आ जाएगा और ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लैटिट्यूड को भी कॉपी कर देता हूँ। तो ये हमारा longitude and latitude data degree decimal में बन गया है, जो कि हमारा डिग्री मिनट सेकंड में था, क्योंकि कई बार सॉफ्टवेयर हमको, अगर हमें इसको यूटीएम में कन्वर्ट करना है तो सॉफ्टवेयर इस इस फॉर्मेट में डाटा मांगता है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि कैसे इसको हमें यूटीएम में कन्वर्ट करना है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.